नमस्कार दोस्तों, रोजगार विद अंकित में मैं ममतेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। जल्दी से क्लास को शेयर कर देंगे और क्लास के साथ सभी लोग जुड़ जाएंगे। दोस्तों आज लाइट की समस्या के कारण जो है क्लास आपकी देर से शुरू हुई है दोस्तों, तो मैं उसके लिए आपसे क्षमा चाहता हूं। तो क्लास को दोस्तों लाइक और शेयर कर देंगे जल्दी से और सभी लोग जुड़ जाओ और अपने टॉपिक को आज हम करने वाले हैं अव्यय का टॉपिक पढ़ेंगे दोस्तों, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इस बात का। और आप लोगों को मैं पहले ही बता देता हूं, लाइट अभी भी नहीं आ रही है दोस्तों, लाइट अभी भी नहीं आ रही है, तो इन्वर्टर पर क्लास चल रही है, तो कृपया करके बने रहेंगे। क्लास अगर बीच में ही बंद हो जाती है तो इस बात का ध्यान रखना, ठीक है ना दोस्तों। तो समझ लेना कि लाइट इन्वर्टर डाउन, लाइट तो नहीं है, तो इस बात का ध्यान रखना दोस्तों, ठीक है। अब देखो यहां पर देखिए आप अव्यय को हम पढ़ने वाले हैं और अव्यय जो होता है आपका वो होता है, अव्यय जो कहते हैं हम उसको कहते हैं जो विकारी अविकारी होता है। अव्यय अपने आप में क्या होता है मेरे वीरो, वह अविकारी होता है और अविकारी उसको कहते हैं जिसमें लिंग वचन काल के आधार पर हम कोई परिवर्तन नहीं कर सकते। अब ये जो होते हैं आपके वह चार प्रकार के होते हैं, एक संबंध बोधक, एक समुच्चय बोधक, क्रिया विशेषण और एक विस्मयादि बोधक। बस आपको देखने में प्रश्न ये और आ रहा होगा कि एक निपात भी तो होता, हाँ होता है, बिल्कुल होता है निपात, लेकिन वह इसका भेद नहीं माना जाता। वह अंत में आप पढ़ोगे, उसको भी पढ़ेंगे, पढ़ाएंगे उसको भी, अव्यय को भी पढ़ाएंगे। निपात जो होता है वह क्या होता है उसको भी हम बताएंगे, निपात की परिभाषा क्या होती है उसको भी हम शेयर करेंगे आप लोगों से, ठीक है दोस्तों। तो इस बात का ध्यान रखेंगे। जल्दी मत सर जी, हम बहुत टाइम से वेट कर रहे हैं, अब जल्दी जल्दी मत मत करें सर जी, कोई दिक्कत नहीं है, आप वेट कर रहे हैं, मैं समझ सकता हूं, मैं देख रहा हूं आपको, ठीक है ना। तो वो आपको भी पता है कि समस्या है तभी आपने वेट किया, हालांकि ऐसा आप बिल्कुल भी आज तक नहीं किए हो वेट। ऐसी मैं कोई भी दिक्कत अपने सामने अपने साथ कोई भी, चाहे मैं कितनी भी परेशानी में हूं, लेकिन मैं आपके सामने जरूर प्रत्यक्ष हो जाता हूं, क्योंकि लाइट की समस्या ना तो आप सॉल्व कर सकते हो ना ही हम। समझ रहे ना बात को? चलो नब्बे की स्पीड में ना चलो, बिल्कुल भी नहीं चलेंगे नब्बे की स्पीड में, बहुत आराम आराम से ही पढ़ाएंगे, चिंता मत करो किसी भी प्रकार से, ठीक है। देखो अब ये क्या है, तो देखो अब ये है, अब की क्या परिभाषा, ए और बी है, आ रहा के ए और बी है। ए और बी का मतलब समझ रहे हैं क्या होता है? ए और बी का मतलब होता है जिसमें लिंग वचन काल के आधार पर कोई परिवर्तन ना होता हो। बात समझ रहे हैं क्या ना? देखो परिभाषा, परिभाषा देखो क्या है। देखो अव्यय एक अविकारी शब्द है, ध्यान से देखना, अव्यय एक अविकारी शब्द है, अव्यय एक अविकारी शब्द है, एक अविकारी शब्द है। अविकारी का मतलब होता है जिसमें लिंग वचन काल के आधार पर कोई परिवर्तन न किया जा सके। अविकारी शब्द है, अविकारी शब्द है। ठीक है, परिभाषा क्या बनेगी जी इसकी? इसकी परिभाषा बनेगी आपकी कि ऐसे शब्द जिसमें लिंग, वचन, काल, पुरुष आदि के कारण कोई परिवर्तन ना हो। देखो, ऐसे शब्द, ऐसे शब्द, ऐसे शब्द जिसमें जिसमें लिंग लिंग, वचन वचन, काल, ठीक है ना, पुरुष आदि के कारण, आदि के कारण के कारण कोई परिवर्तन न हो, के कारण कोई परिवर्तन न हो, कोई परिवर्तन न हो, न हो, उसे अव्यय कहते हैं, उसे अव्यय कहते हैं, उसे अव्यय कहते हैं। बात समझ रहे हैं क्या ना? बात क्लियर हो गई क्या ना? बात क्लियर हो गई क्या ना? ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई सभी की? इतनी बात समझ में आ गई क्या ना सबकी? चलो बहुत बढ़िया, बहुत शानदार दोस्तों, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त। चलो क्लियर हो गई ना बात? चलो अब हम ध्यान से समझेंगे। लाइट आ गई है, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, ठीक है। गुरुजी निपात भी इसी में पढ़े पढ़ाओगे आप? हाँ भैया दीपक, निपात भी इसी में ही पढ़ाऊंगा, निपात भी इसी में ही पढ़ाऊंगा, ठीक है। चलो भैया ठीक है, अब देखो ध्यान से इधर, इतनी बात समझ में आ गई होगी, इतनी बात तो क्लियर हो गई मेरे शेरों, एकदम जबरदस्त तरीके से क्लियर हो गई होगी। अब देखो आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर, आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट क्या है? यूरो। अगला पॉइंट देखो भैया, इतनी बात समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं हम। जो मैंने बताया है कि इसमें मैंने आप लोगों को ये वाली बात बताई है कि अव्यय में लिंग वचन काल के आधार पर हम कोई भी परिवर्तन नहीं करते हैं। किस प्रकार से परिवर्तन नहीं होता है तो देखो मैं आपको समझाता हूं। जैसे मैं कह रहा हूं, है ना, जैसे मैं कह दूं मोहन, मोहन कल, कल दिल्ली जाएगा, दिल्ली जाएगा।
ठीक है ना। तो इसमें अव्यय है क्या, मुझे बताओ, इसमें अव्यय है क्या, बताओ सारे लोग बताओ। मैंने क्या बताया है, जिसमें लिंग वचन काल के आधार पर हम परिवर्तन नहीं कर सकते। बात समझ में आ रही क्या ना, जिसमें हम लिंग वचन काल के आधार पर कोई परिवर्तन नहीं कर सकते, ठीक है, तो वहां पर हम क्या कर सकते हैं, वहां अव्यय कहलाता है। तो अव्यय यहां पर देखो दोस्तों, यहां पर देख लीजिए, कल जो शब्द है ना, ये कल, ये क्या है आपका, ये काल, काल, काल को दर्शा रहा के ना, अर्थात किसको दर्शा रहा, समय को दर्शा रहा के ना, अर्थात कहने का मतलब है ये कालवाचक क्रिया विशेषण है कि ना, और कालवाचक क्रिया विशेषण में कल जो शब्द है इसको तो ना हम कलो कर सकते ना पलो कर सकते, अर्थात कहने का मतलब है कि इसमें हम किसी भी प्रकार से लिंग वचन के आधार पर कोई परिवर्तन हम इसमें नहीं कर सकते हैं। बात समझ में आ गई क्या ना, बात क्लियर हो गई क्या ना, बात यहां तक क्लियर हो गई क्या ना। अब देखो, अब हम आगे बढ़ते हैं मेरे शेर, अब हम आगे बढ़ते हैं। अव्यय के चार प्रकार होते हैं, चार भेद होते हैं, ध्यान से देखो इधर, एक एक करके सारे समझेंगे। अव्यय, अव्यय के चार प्रकार या चार भेद होते हैं, चार भेद होते हैं। सबसे पहला भेद हम समझेंगे, सबसे पहला भेद हम दोस्तों अब समझने जा रहे हैं। और सबसे पहला भेद जो आता है आपका, वो आता है आपका संबंध बोधक अव्यय। ध्यान से एकदम, क्या आता है जी, संबंध बोधक अव्यय, संबंध बोधक अव्यय। एकदम पॉइंट टू पॉइंट बात क्लियर होगी, जो परिभाषा कहेगी ना उसी के अनुसार हम चल रहे होंगे, जो परिभाषा हमारी कह रही होगी ना उसी के अनुसार हम लोग चल रहे होंगे, एकदम जबरदस्त तरीके से। देखो किस तरीके से परिभाषा क्या होगी दोस्तों आपकी, इसको पढ़ेंगे हम। संबंध का मतलब समझ रहे हैं क्या होता है, यानी कि संबंध बोधक वे अविकारी शब्द होते हैं जो संज्ञा या सर्वनाम के बाद प्रयुक्त होकर वाक्य में अन्य संज्ञा सर्वनाम के साथ संयोग का बोध कराते हैं। ध्यान से सुनो परिभाषा, जो संग, जो संज्ञा या ऐसे लिख लो संबंध बोधक, संबंध बोधक अव्यय वह अविकारी शब्द हैं, वह अविकारी शब्द होते हैं, अविकारी शब्द होते हैं।
शब्द होते हैं जो वाक्य में जो संज्ञा या जो संज्ञा या सर्वनाम के बाद प्रयुक्त होकर, संज्ञा या सर्वनाम के बाद प्रयुक्त होकर, बाद प्रयुक्त होकर होकर वाक्य में वाक्य में वाक्य में अन्य संज्ञा सर्वनाम के साथ, वाक्य में अन्य संज्ञा सर्वनाम के साथ संबंध का बोध कराते हैं। अन्य संज्ञा व सर्वनाम के साथ, सर्वनाम के साथ के साथ संबंध का बोध कराते हैं, के साथ संबंध का बोध कराते हैं, बोध कराते हैं, कराते हैं, उसे संबंध बोधक कहते हैं, उसे संबंध बोधक अव्यय कहते हैं। बात समझ में आ रही क्या ना? जो परिभाषा लिखी है ना उसी के अनुसार अब हम इसके उदाहरण देखेंगे। बात समझ में आ रही क्या ना? बात क्लियर हो रही क्या ना? ठीक है। पुतिन, ये आप टोल फ्री नंबर पर बात करें, आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। ठीक है, तो उसे संबंध बोधक अव्यय कहते हैं, कहते हैं। बात समझे क्या ना? मैंने क्या बताया परिभाषा, मैंने आप लोगों को परिभाषा बताई है दोस्तों कि संबंध बोधक अव्यय वह अविकारी शब्द होते हैं जो संज्ञा या सर्वनाम के बाद प्रयुक्त होकर वाक्य में अन्य संज्ञा या सर्वनाम के साथ संबंध का बोध कराते हैं, उसे हम संबंध बोधक अव्यय कहते हैं। इतनी इजी और आसान भाषा में आपको परिभाषा समझा दी है। अब इसके मैं उदाहरण आपको दे रहा हूं, तो ध्यान से इसके उदाहरण भी देखने हैं हम लोगों को, किस प्रकार से उदाहरण है दोस्तों। तो देख लो आपके सामने है, जो हाईलाइट करे हुए हैं ना, जो येलो पेन से हाईलाइट करे हुए हैं, ज्यादा से ज्यादा उदाहरण मैं शेरो आपको इसलिए दे रहा हूं ताकि आपको जल्दी से समझ में आ जाए। तो देखो मैंने क्या बताया है, संबंध बोधक का मतलब होता है आपका कि के साथ, के सामने, के चारों ओर, के निकट, के भीतर, के पीछे इत्यादि शब्द इस प्रकार से आपके साथ आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं। अब देखो कैसे, जैसे मैंने क्या बताया था कि संबंध बोधक अव्यय वे, वे अविकारी शब्द होते हैं जो वाक्य में संज्ञा या सर्वनाम के साथ प्रयुक्त होकर, तो देखो वाक्य में संज्ञा या सर्वनाम के बाद प्रयुक्त होकर वाक्य में अन्य संज्ञा सर्वनाम के साथ संबंध का बोध कराते हैं। किस तरीके से देखो, मनुष्य पानी के बिना जीवित नहीं रह सकता, अर्थात मनुष्य और पानी दोनों शब्द क्या है अपने आप में संज्ञा शब्द है कि ना है? बताओ, संज्ञा शब्द है कि ना है? बिल्कुल है, लेकिन यहां पर आप क्या देख रहे हो, के बिना, के बिना, ये दोनों के साथ किसका बोध करा रहा है? अरे ये दोनों के साथ संबंध का बोध करा रहा है। किसका बोध करा रहा है? संबंध का बोध करा रहा है। तो जहां पर मैंने बताया था आपको कि वे वे संज्ञा या सर्वनाम के बाद प्रयुक्त होकर अन्य संज्ञा या सर्वनाम के बाद बाद संबंध का बोध कराते हैं, उसे हम दोस्तों संबंध बोधक अव्यय कहते हैं। अब देखो किस तरीके से है, अब देखो किस तरीके से है। जैसे इसी जंगल के पीछे नदी है। अब देखो मेरे वीर, एक जंगल आ गया और एक नदी आ गया, इन दोनों का क्या हो गया? संबंध हो गया। इन दोनों को बीच में क्या आ गया? के पीछे। मैंने क्या बताया, जो एक संज्ञा सर्वनाम के बाद प्रयुक्त होकर वाक्य में अन्य संज्ञा सर्वनाम के साथ संबंध का बोध कराते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? संबंध बोधक अव्यय कहते हैं। यहां से पूरब की ओर तालाब है और पूरब की ओर तालाब है, है कि नहीं? बच्चे पिताजी के साथ मेले गए, किसके साथ गए जी? पिताजी के साथ। कौन गए? बच्चे गए, है ना। मैंने घर के सामने कुछ पेड़ लगाए हैं, मैं हॉस्टल से दूर हूं, मैं इस मकान के पीछे धर्मशाला है, हिमांशु की अपेक्षा मोहन होशियार है, जल के बिना मछली जी नहीं सकती, तुम घर के भीतर जाओ। अब मेरे वीरो, आप लोगों को इतनी बात समझ में आ रही होगी, और वो बात यह है आपकी कि मैंने बताया है, परिभाषा सीधी जो बताई है उसके अनुसार हमने कार्य किया है कि जो संज्ञा या सर्वनाम शब्द के बाद प्रयुक्त होकर वाक्य में अन्य या संज्ञा सर्वनाम के साथ संबंध का बोध कराते हैं उसे हम, हां मैं मम्मी के साथ दिल्ली जाऊंगा। दीपक शर्मा, बहुत ही शानदार मेरे वीर, एकदम जबरदस्त जी। प्रमाण प्रणाम सूर्यांश राव भैया, तुम्हारा प्रणाम स्वीकार कर लिया है। बात समझे क्या ना? बात क्लियर हो गई क्या ना? बात क्लियर हो गई इतनी। आ, अर्पण आ, अर्पणा रानी, आप जो है टोल फ्री नंबर पर बात करें, आपकी समस्या का भी समाधान हो जाएगा। ठीक है मेरे वीरो, क्लियर हो गई। और इससे एक प्रश्न आपको एक बनने के लिए एक और बनता है, वो प्रश्न ये बनता है कि जो संबंध बोधक अव्यय होता है इसके कितने भेद होते हैं। इतनी बात समझ में आ गई? जल्दी से एक बार थम्स अप करके बताओ मेरे दोनों दोस्तों, एकदम जल्दी से थम्स अप करके बताओ जी। सर आप बहुत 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 ज्यादा अच्छा पढ़ाते हो, आपको हाथ जोड़कर नमस्कार, आपका तोड़ नहीं है सर जी। मेरे वीरो जल्दी से थम्स अप करके बता दीजिए, एकदम एकदम जल्दी से थम्स अप करके बता दीजिए कि हाँ सर हमारा ये वाला बात क्लियर हो गई है। नेक्स्ट पॉइंट आप बताइएगा। पूजा दीक्षित पूछ रही हैं कि सर इससे क्वेश्चन कैसे बनते हैं। पूजा दीक्षित, इससे क्वेश्चन जो बनते हैं आपके वो ऐसे ही बनेंगे कि जैसे मैं कह दूं कि मैं इस मकान के इस, इस मकान के पीछे धर्मशाला है, उपर्युक्त वाक्य में कौन सा कौन सा अव्यय है, है कि नहीं? बस इतनी बात पूछेगा और आपको विकल्प देगा संबंध बोधक अव्यय, समुच्चय बोधक अव्यय, विस्मयादि बोधक अव्यय या क्रिया विशेषण अव्यय। बस आपको जानना है कि के पीछे का जिसमें बोध होता है, के निकट का जिसमें बोध होता है, वो तो संबंध बोधक का बोध कराता। क्यों? क्योंकि परिभाषा ये कि जो संज्ञा या सर्वनाम शब्द, देखो परिभाषा क्या है कि जो संज्ञा या सर्वनाम शब्द के बाद प्रयुक्त होकर के बाद प्रयुक्त हुआ, वाक्य में किसी अन्य या संज्ञा सर्वनाम के साथ संबंध का बोध कराता है, उसे तो दोस्तों यही कहते। बात समझ में आ गई क्या ना? बात समझे क्या ना? सर मुझसे चला नहीं जाता, कौन सा वाच्य है? अरे भैया इसमें तो भाववाच्य है और कौन सा वाच्य है। क्लियर हो गई ना बात? इतनी इतनी बात क्लियर हो गई। अब मेरे वीरो इसमें एक प्रश्न देखने के लिए मिलता है, वो ये प्रश्न देखने के लिए मिलता है आपको कि संबंध बोधक अव्यय के कितने अंग होते हैं, कितने अवयव होते हैं। ऐसे प्रश्न आया हुआ है, तो इसीलिए मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूं कौन कौन से होते हैं, वो भी मैं दिखाऊंगा। तो मेरे वीरो देखो, ये होते हैं आपके कौन कौन से होते हैं आपके सामने हैं। मैं थोड़ा सा बड़ा करके दिखा रहा हूं आपको, तो देख लेना। पहले अर्थ के आधार पर भी पूछा जाता है कि अर्थ के आधार पर संबंध बोधक के अव्यय के कितने भेद होते हैं, तेरह भेद होते हैं मेरे वीर। देखो जी, मैंने क्या बताया है, अर्थ के आधार पर संबंध बोधक के कितने भेद होते हैं, तेरह भेद होते हैं। किसी किसी बुक में आप लोग क्या देख लोगे, चौदह देख लोगे। किसी किसी बुक में कितने देख लोगे, चौदह देख लोगे। जो कारण वाला होता है ना, कारण वाला मेरे शेरों, उसको नहीं माना जाता। कारण वाला जो होता है ना उसको नहीं माना जाता। बस इसमें आपसे एग्जाम में बस इतनी बात ही पूछी जाती है कि अर्थ के आधार पर संबंध बोधक अव्यय के कितने भेद होते हैं, बस इतनी बात, ओनली इतना ही, बाकी कुछ नहीं मेरे वीर, बाकी कुछ नहीं। अब देखो, एक तो आता कालवाचक, इसके अंतर्गत आते पहले बाद आगे पीछे, एक आता स्थानवाचक, एक आता बाहर भीतर बीच ऊपर और नीचे नजदीक। दिशावाचक में आता निकट पास समीप और तरफ सामने। साधनवाचक में आता जरिए सहारे दूरा द्वारा निर्मित और मार्फत। विरोधवाचक में आता उल्टे विरुद्ध प्रतिकूल और विपरीत। आपसे एग्जाम में ये नहीं पूछेगा मेरे शेरो, आपसे बस एग्जाम में इतना ही पूछेगा कि संबंध बोधक अव्यय अर्थ के आधार पर कितने भेद माने गए हैं। विकल्प में होगा दस बारह तेरह चौदह, तेरह उत्तर होगा, बात खत्म, इतना ही पूछेगा। यही जानकारी के लिए बस ये डीपली मैं इसलिए लेकर के आ गया कि एग्जामिनर प्रश्न में क्या पूछ ले उसके कोई हाव भाव को नहीं जान सकता, इसलिए मैंने आप लोगों को बताना उचित समझा और दिखाना उचित समझा। समझ रहे ना बात को? नेक्स्ट आ जाओ। देखो इसके बाद आता जी व्यतिरेक वाचक, इसमें आता सिवा बिना अलावा बगैर, उद्देश्य हेतु या हेतुवाचक आ जाता, वास्ते आ जाता है। साचर्यवाचक में समेत संग संग सहित और पूर्वक स्वाधीन। विषयवाचक में आता विषय बाबत या लेख।
संग्रहवाचक में आता समय, समेत, भर, तक। विनिमयवाचक में आता पलटे, बदले, जगह या फिर एवज, इस तरीके से आता है मेरे शेरों। और नेक्स्ट आता है आपका, नेक्स्ट आता है जिसको हम बोलते हैं सादृश्य, समान तरह, भांति, तुल्य। और तुलनावाचक आता है नेक्स्ट अपेक्षा, वनिस्बत या फिर सामने। ये क्या कहलाते हैं दोस्तों, ये क्या कहलाते हैं दोस्तों, ये आपके संबंध बोधक अव्यय के भेद कहलाते हैं। बात समझ में आ गई क्या ना, बात क्लियर हो गई क्या ना, बात समझ में आ गई क्या ना, बात क्लियर हो गई क्या ना, इतनी बात समझ में आ गई, बात समझ में आ गई क्या ना। नेक्स्ट आगे आ जाओ अगले पॉइंट पर दोस्तों। इसके बाद आता है मेरे शेरों आपका, इसके बाद जो आता है आपका वो आता है आपका समुच्चय बोधक अव्यय। अब समुच्चय बोधक अव्यय को हम पढ़ने जा रहे हैं, ध्यान से एकदम पढ़ेंगे, ठीक है। चलो फिर एक बार सुनो सर, हिंदी यहीं से क्लियर हो जाएगा ना सर? वो आप, आपको अगर समझ में आ रहा मेरे वीर तो इस बात पर क्यों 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 डिस्कस कर रहे हो, ठीक है ना। अभिषेक ये क्लास हिंदी, हिंदी कांस्टेबल, यूपी कांस्टेबल के लिए भी ले सकते हो, बिल्कुल ले सकते हो, क्यों ना ले सकते हो, ठीक है ना। अरे चौदह मैंने बताए हैं, देखो चौदहवा जो होता है वो होता कारणवाचक, ठीक है, इसको माना नहीं है, कुछ बुकों में दे रखा, एक दो बुक में दे रखा है बस चौदह, लेकिन आपका जो माना गया है तेरह तो अधिक से अधिक बुकों में मिलता है, ठीक है नहीं, इसीलिए हमने भी तेरह ही माना है, समझ रहे ना बात को। चलो नेक्स्ट इसके बाद आ जाता है आपका, नेक्स्ट इसके बाद आ जाता है दोस्तों आपका, नेक्स्ट इसके बाद नंबर दो आ जाता है आपका समुच्चय बोधक, समुच्चय बोधक अव्यय, समुच्चय बोधक अव्यय, ठीक है। अब इसकी क्या परिभाषा है देखियो जरा, इसकी क्या परिभाषा है देखो, जो शब्द वाक्य तथा शब्दों को जोड़ते हैं उन्हें समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं। जो, जो शब्द, अरे भैया मेरे वीर मैंने क्या बताया है, फॉरेस्ट गार्ड के 2018 के एग्जाम में 14 माने, मुझे पता है 14 माने हैं, UPSSSC का पेपर था वो, ठीक है नहीं, मुझे पता है 14 माने हैं, लेकिन ऑथेंटिक बुकों में जो माने हैं वो केवल 13 माने हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी मैंने देखो चौदह ही लिख रखे थे, ठीक है, मैंने चौदह ही लिख रखे थे यहां पर, तेरह मैंने जान पूछ के किए हैं, ठीक है। जब ऑथेंटिक बुक में नहीं मिला मुझे तब जाकर के मैंने तेरह लिखे हैं, लेकिन चौदहवा जो होता है वो कारणवाचक होता है। कौन सा होता है? वो कारणवाचक होता है। समझ रहे ना बात को, क्लियर हो रही ना बात, ठीक है नहीं? चलो नेक्स्ट, इसके बाद आ जाता है आपका समुच्चय बोधक अव्यय। अब देखो समुच्चय बोधक अव्यय को हम ध्यान से समझेंगे क्या होता है। मैंने क्या बताया है, जो शब्द वाक्य तथा शब्दों को जोड़ते हैं, जो शब्द, जो शब्द वाक्य तथा वाक्य तथा वाक्य तथा शब्दों को जोड़ते हैं, शब्दों को जोड़ते हैं, जोड़ते हैं, उन्हें समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं, उन्हें समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं, उन्हें समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं। अब ध्यान से देखेंगे इधर, अब क्या देखेंगे ध्यान से, तेरह ना दिया हो तो चौदह लगा देंगे, ठीक है नहीं। बस आप इस बात का ध्यान रखना है, यदि आपको तेरह ना दिया हो तो आप चौदह लगाएंगे, लेकिन आपका यूपी ट्रिपल एस सी का पेपर है और UP triple S C exam में ही पूछा गया है, ठीक है नहीं। तेरह ना दिया हो तो आप चौदह लगा देंगे, और तेरह और चौदह दोनों दिए हो ना तब आप चौदह लगाना, क्योंकि आपका यूपी ट्रिपल एस सी का एग्जाम है और UP triple S C exam में ही पूछा गया है। बात समझ में आ रही कि ना, क्लियर हो रही ना बात? अब तो क्लियर है ना बात आपकी, क्योंकि आपका जो है ना यूपी ट्रिपल एस सी का एग्जाम की हम तैयारी कर रहे हैं और आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त क्या है, चौदह है, ठीक है नहीं। तो इसीलिए हम लोग भी चौदह ही सही करना उचित समझेंगे। क्यों? क्योंकि आयोग जिसकी हम तैयारी कर रहे हैं उसी का हम लगाएंगे। बात समझ गए कि ना, क्लियर हो गई ना बात? चौदहवा जो होता है वो कारणवाचक होता है, मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। क्लियर हो गई ना बात? मैंने लिख दिया है चौदहवा, उसका ध्यान रखना। अब क्लियर है ना, सब लोग थम्स अप करेंगे। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ जाते हैं अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट है जी हमारा समुच्चय बोधक अव्यय। मैंने बताया है कि जो शब्द या जो शब्द वाक्य तथा शब्दों को जोड़ते हैं उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं। बात समझ में आ गई क्या ना? इससे क्वेश्चन आते क्यों ना आते पूजा, क्यों ना आते इससे क्वेश्चन, तुम ऐसे क्यों बोलती हो? अरे इससे क्वेश्चन आते हैं जब तो हम पढ़ा रहे हैं, अगर इससे क्वेश्चन नहीं आते तो हम क्यों पढ़ाते, अपना टाइम क्यों समाप्त बेकार करते, है कि नहीं? ठीक है नहीं, समझ रहे ना बात को? चलो अब देखो इधर ध्यान से, अब इधर देखो ध्यान से, इतनी बात समझ में आ गई कि ना? अब समुच्चय बोधक अव्यय हो गया ये, और समुच्चय बोधक अव्यय को दो भागों में बांटा गया है। एक तो दो प्रकार से माने गए हैं, एक तो है समानाधिकरण और एक होता है व्यधिकरण। एक होता है समानाधिकरण और एक होता है व्यधिकरण। लेकिन आपको जो ध्यान देना है इसमें जो है ना आपके क्या बोलते हैं, मिश्रित वाक्य और आपके संयुक्त वाक्य, दोनों के दोनों किसमें आएंगे? इसी में ही आएंगे, समुच्चय बोधक अव्यय में। बात समझ में आ गई क्या ना? मैंने क्या बताया है कि समुच्चय बोधक अव्यय में दोनों के दोनों आएंगे। बस यहां इस बात का ध्यान देना है आपको कि यहां पर इस बात का ध्यान देना है। यूपी पुलिस में क्या लगाया लगाएं सर, ये तेरह या चौदह? चौदह ही लगाना भैया, यूपी पुलिस हो या कोई सा भी हो, अब चौदह ही लगाना, क्योंकि आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त है, हम भी देखे हैं बुक में, ठीक है नहीं, इसीलिए हमने आपसे पहले तेरह की जगह चौदह बोल दिया था क्लास में, ठीक है नहीं मेरे शेरो। चलो नेक्स्ट आ जाओ अगले पॉइंट पर। इतनी बात समझ में आ गई तो देखो यहां पर, अब देखो मैंने क्या बताया था, मैंने बताया था आपको कि वाक्यों को दो प्रकार से जोड़ने का कार्य करते हैं। कौन? समुच्चय बोधक अव्यय। और समुच्चय बोधक अव्यय क्या होते हैं? या, अथवा, तथा, परंतु, क्लियर, ये होते हैं। बात समझ में आ रही क्या ना? बात समझ में आ रही क्या ना? क्लियर हो रही ना बात इतनी? ठीक है ना, इतनी बात क्लियर हो रही क्या ना? चलो सर कुछ आप हम लाइव क्लास में ही लिखा करो, ज़्यादा अट्रैक्टिव हैंडराइटिंग है। सर आप कुछ भी, अच्छा इसको कोर्स को मेरे वीर, कोर्स को पूरा करने की वजह से, कोर्स को पूरा करने की वजह से मेरे शेर, इसलिए इसका सहारा लिया जाता है, ठीक है नहीं, क्योंकि आपकी लाइट नहीं आ रही थी, है ना। जब लाइट नहीं आ रही थी मैं क्या कार्य कर रहा था? मैं एक कंप्यूटर चल रहा था, बस मैं यही तो कार्य कर रहा था कि इसको पीडीएफ को बना रहा था कि जिससे यह टॉपिक आपका आज का आज ही पूरा हो जाए। समझ रहे हैं ना बात को? क्योंकि मैं बस समझा दूं आपको, समझ रहे हैं क्या ना बात? क्लियर हो रही ना बात? इतनी बात समझ में आ गई क्या ना? चलो नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट आ जाओ। समुच्चय बोधक अव्यय। यहां देखो उसने बहुत समझाया लेकिन लेकिन किसी ने उसकी बात नहीं मानी। हम पढ़ रहे हैं भैया मेरे, हम जो पढ़ रहे हैं यहां पर UPSSSC exam के लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है नहीं। जब आयोग द्वारा तेरह चौदह माने गए हैं तो हम भी चौदह ही मानेंगे। और चौदहवां जो नाम है मैंने बता दिया है आपको, कारणवाचक होता है। समझ रहे हैं ना बात को? ठीक है, लेकिन चौदहवें को जो है मान्यता दी नहीं गई है, इसीलिए मैंने तेरह ही बताए थे, क्योंकि एक पुलिस के एग्जाम में तेरह माने गए हैं, ठीक है नहीं, समझ रहे हैं ना बात को? चलो अब देखो मैंने तुम्हें रीजन बता दिया है दोनों। अब यहां पर देखो, अब देखो मुझे टेप रिकॉर्डर या या आ गया जी, या घड़ी चाहिए, यानी कि जो दो वाक्यों को परस्पर जोड़ने का कार्य करते हैं। सूरज निकला और पक्षी बोलने लगे, पक्षी बोलने लगे। नेक्स्ट, राम ने खाना खाया और सो गया, और सो गया। मैं चाहता हूं कि भारत तरक्की करे, है ना, जल्दी चलो नहीं तो पकड़े जाओगे। नेहा खड़ी थी और सुमित्रा बैठी थी। वह बीमार है इसलिए स्कूल नहीं गया। मोहन मुंबई गया तथा रवि दिल्ली गया। तो मेरे वीरो ये वाली बात समझ में आ गई क्या ना? बताओ ये वाली बात समझ में आ गई क्या ना? क्लियर हो गई क्या ना बात? आप आए और हम पढ़ने लगे। बिल्कुल सही बात है प्रिया, बिल्कुल सही बात है। बात समझे क्या ना? बात क्लियर हो गई क्या ना? और ये जो प्रकार होते हैं समुच्चय बोधक अव्यय के दो प्रकार होते हैं, एक समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय और एक होता है व्यधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय। तो मेरे शेरों बस इसमें एक बात का ध्यान रखना है, समानाधिकरण समुच्चय बोधक के चार उपभेद होते हैं, चार उपभेद होते हैं और व्यधिकरण के भी चार ही उपभेद होते हैं और कौन कौन से होते हैं वो मैं आपके सामने दिखा रहा हूं, तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। तो देखो मेरे वीर, सबसे पहला तो है आपका समुच्चय बोधक। समुच्चय बोधक अव्यय दो प्रकार के होते हैं, एक तो समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय, इसके अंतर्गत आते हैं चार उपभेद, एक आता है संयोजक और एवं तथा आता है, विभाजक आता है या अथवा नहीं तो वह आता है, विरोध दर्शक आता है पर परंतु किंतु लेकिन मगर वरन आता है। ये शब्द जो आएंगे ना, ये तुम्हारे शब्द के बीच में आएंगे, समझ रहे ना बात को? अर्थात कहने का मतलब है दो वाक्यों को परस्पर जोड़ने का कार्य करेंगे, बस ये इतनी बात आपको ध्यान देनी है, बाकी फालतू बातों से हमें कोई मतलब नहीं है। परिमाण दर्शक आता है जी, इसलिए अतः और अतः आज अतएव आ जाएगा। बात समझ रहे ना? इतनी बात समझ में आ रही क्या ना? क्लियर हो रही ना बात? इतनी क्लियर हो रही क्या ना बात इतनी? बताओ जल्दी से थम्स अप करके, स्पीड से थम्स अप करके बताओ। जिसने अपनी क्लास दोस्तों लाइक और शेयर भी नहीं की है वो कृपया करके अपनी क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दे। और नेक्स्ट आता मेरे शेरों आपका वो व्यधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय। और व्यधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय किसको कहते हैं? व्यधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं हम जी आपके चार उपभेद होते हैं। एक आता है कारण, कारणवाचक। स्क्रीनशॉट अभी देर अभी अभी ले लेंगे, आप चिंता ना करें। देखो एक आता है कारणवाचक जिसको बोलते हैं क्योंकि, क्योंकि और इसलिए। उद्देश्यवाचक आता है कि, जो कि, ताकि। संकेतवाचक आता है जो, सो, यदि, तो। और स्वरूपवाचक आता अर्थात यानी। अर्थात कहने का मतलब मेरे शेर, इसमें दो वाक्यों को परस्पर जोड़ने का कार्य करेंगे हम। यदि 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 वह बीमार ना होता तो तो स्कूल जाता, तो स्कूल जाता। अरे तो भी तो, तो भी तो बताया ना मैंने, तो भी तो बताया। बात समझ में आ रही क्या ना? बात क्लियर हो रही क्या ना? सूर्य उदय हुआ और और चिड़िया चहकने लगी। सूर्य उदय हुआ और चिड़िया चहकने लगी। जो दो वाक्यों को परस्पर जोड़ने का कार्य करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? उसे तो दोस्तों हम समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं। बात समझ में आ गई क्या ना? इतनी इतनी बात क्लियर हो गई क्या ना? तो अब देखो आप स्क्रीनशॉट लेना चाह रहे थे मेरे शेरों, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। देखो समानाधिकरण के ले लो पहले स्क्रीनशॉट, फिर उसके बाद आप ले लेना व्यधिकरण के। जल्दी से लीजिएगा, फिर आगे बढ़ते हैं।
फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए मेरे वीर। ठीक है, क्लास को दोस्तों लाइक और शेयर कर देंगे। पूजा दीक्षित चार, दो ही प्रकार होते हैं, तीन नहीं होते हैं। तीन जिसको आप बोल रही हो विभाग बोधक, वो नहीं होता है, ठीक है, नहीं, उभय बोधक होता है वो, ठीक है। चलो क्लियर हो गई ना बात, इतना तो ले लिए होंगे अब स्क्रीनशॉट। अब लीजिए इसका व्यधिकरण समुच्चय बोधक का लीजिएगा, जल्दी से लीजिएगा मेरे शेरों, जल्दी से लीजिएगा। दो ही प्रकार होते हैं विधि कोल, हाँ भैया दो ही होते हैं मेरे शेर, दो ही होते हैं, ठीक है। बात क्लियर हो गई क्या ना, ठीक है। और जो आप लोग कह रहे हो कि सर चौदह और तेरह, चौदह और तेरह हम क्या करें, है ना, तो देखो उसका एक रीजन है। देखो मेरी याद भी आ गया है एकदम पढ़ाते पढ़ाते, जो आपका वन विभाग का पेपर है, है कि नहीं, वो वन विभाग वाला जो पेपर है आपका, उसमें समुच्चय बोधक अव्यय जो पूछे हैं ना, संबंध बोधक अव्यय आपके, उसमें लगाया है आयोग द्वारा चौदह उत्तर, समझ रहे ना बात को, उसमें आयोग द्वारा जो लगाया है वो चौदह उत्तर लगाया है, ठीक है। लेकिन इसके बाद आया था एक आपका यूपी पुलिस ऑपरेटर का एग्जाम हुआ है, यूपी पुलिस ऑपरेटर का भी एग्जाम हुआ आपका, है कि नहीं, हुआ कि ना, ये हुआ आपका मेरे वीरो 2016 में, ठीक है। इस वाले एग्जाम में भी आया है तो उसमें आयोग ने तेरह माना है, उसने आयोग ने तेरह माना है, ठीक है। चौदह और तेरह में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। अब बताओ, ठीक है नहीं तो, लेकिन हम जो यूपी ट्रिपल एस सी के हिसाब से हम जो मानेंगे वो मानेंगे चौदह। मेरे वीर समझ में आ रही ना बात, बात समझ में आ रही क्या ना, क्लियर हो गई ना बात? क्योंकि आयोग को हम बिल्कुल भी गलत भी नहीं ठहरा सकते, ना तो तुम उसका कुछ बिगाड़ सकते हो, ना ही हम कुछ बिगाड़ सकते हैं। समझ में आ रही क्या ना बात, क्लियर हो गई ना बात इतनी? तो इसलिए इस बात को ध्यान रखो। तो जब ये चौदह मैंने देखा था, आपसे पहले ही मैंने देख लिया था चौदह, है ना, तब मैंने इसकी सर्च की थी, तब मैंने इसकी सर्च की थी कि तेरह है या चौदह है, ठीक है। तो एक बुक में बस केवल मुझे चौदह दिखाई दिए, एक बुक में बस केवल चौदह दिखाई दिए, बाकी बुकों में बस सबसे ज्यादा जो मिले ना मुझे वो तेरह ही मिले। तो इसीलिए मैंने भी मान्यता जो दी वो तेरह को ही दी। बात समझ में आ रही क्या ना, बात क्लियर हो रही क्या ना? और मैं भी यही कहना चाहता हूं, आप भी अगर तेरह को मान्यता दोगे तो ज्यादा ही बेहतर रहेगा, क्योंकि ज्यादा किताबों में तेरह ही भेद माने गए। समझ में आ रही क्या ना? तेरह चौदह वैसे तो दोनों ही सही हैं, दोनों ही आए हुए हैं मेरे शेरों। बात समझे क्या ना, क्लियर हो गई क्या ना बात? चलो आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। अब हम बढ़ते हैं जी, अब हम पढ़ते हैं क्रिया विशेषण को। किसको पढ़ते हैं मेरे वीरो? अब हम पढ़ते हैं क्रिया विशेषण को। नंबर तीन पर आता है आपका क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण।
ठीक है जी। अब देखो क्रिया विशेषण किसे कहते हैं, क्रिया विशेषण की क्या परिभाषा होती है, समझे कहना बात जी। थोड़ा साइड भी हो जाओ प्लीज भैया, थोड़ा साइड भी क्यों ना होते, हो जाते हम तो साइड। हमने तो देख लिया था, आपको दिया था टाइम, स्क्रीनशॉट निकालने का टाइम दिया था मेरे शेरों, ठीक है नहीं। चलो अब देखो यहां पर क्या आ जाता है, क्रिया विशेषण आ जाता है। तो क्रिया विशेषण में क्या आता है, जो शब्द क्रिया की विशेषता प्रकट करते हैं उसे क्रिया विशेषण कहते हैं। जो शब्द, जो शब्द क्रिया की विशेषता प्रकट करते हैं, क्रिया की विशेषता प्रकट करते हैं, क्रिया की विशेषता प्रकट करते हैं, करते हैं, उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं, उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। जो शब्द क्रिया की विशेषता प्रकट करते हैं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं, क्रिया विशेषण कहते हैं। तो ध्यान देना मेरे वीरो, क्रिया विशेषण कितने भेद होते हैं, क्रिया विशेषण के कितने भेद होते हैं, चार होते हैं जी। कैसे? अर्थ के आधार पर होते हैं जी। अर्थ के आधार पर कितने भेद होते हैं, ध्यान से देखना इस बात को, ध्यान से देखना एकदम। अर्थ के आधार पर क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं, जिस पर हमसे प्रश्न पूछा जाता है, जिस पर हमसे प्रश्न पूछा जाता है और जिससे हमसे प्रश्न आता भी है एग्जाम में। समझे कहना बात को? तो देखो अर्थ के आधार पर क्रिया विशेषण के भेद, क्रिया विशेषण के भेद, क्रिया विशेषण के भेद के भेद चार होते हैं, चार होते हैं। अब चार होते कौन कौन से हैं? एक तो होता जी आपका क्रिया, एक तो होता है आपका कालवाचक, एक होता है जी स्थानवाचक, एक होता परिमाणवाचक, समझ रहे ना, और एक होता रीतिवाचक। समझ में आ रही ना बात? यानी कि चार भेद होते हैं और चारों से प्रश्न पूछा जाता है आपसे। जैसे मैं कह दूं अजय, अजय कल जयपुर जाएगा, उपर्युक्त वाक्य में कौन सा अव्यय है? आपको विकल्प कुछ इस प्रकार मिलेंगे, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, है ना, और क्रिया विशेषण, और आपको विस्मयादि बोधक। तो हमें पता है कल, अरे कल तो हमारा समय का बोध करा रहा है, और जब कल हमारा समय का बोध करा रहा है तो सीधी सी बात है कल किसमें आ जाएगा, क्योंकि क्रिया की विशेषता भी तो बता रहा है। अजय कल कल जयपुर जाएगा। कब जाएगा जयपुर? अरे वो तो जयपुर कल जाएगा, कल। तो कल जो है किसका बोध करा रहा है? समय का बोध करा रहा है। अर्थात कहने का मतलब है क्रिया की विशेषता का बोध करा रहा है। और जब क्रिया की विशेषता का बोध हो जाता है तो वहां पर कालवाचक क्रिया विशेषण हो जाता है। That's all. इतनी सी बात मैं समझाना चाह रहा था आपको। क्लियर हो गई क्या ना बात यहां तक? क्लियर हो गई क्या बात यहां तक? क्लियर हो गई मेरे बीरो बात यहां तक? एक बार थम्स अप करके बताएंगे जल्दी से, और फिर वन बाई वन करके एक एक करके सभी के बारे में समझेंगे। एक बार क्लियर करके बताएंगे जल्दी से दोस्तों, थम्स अप करके बताएंगे जल्दी से एक बार दोस्तों, थम्स अप करेंगे जल्दी से, ठीक है, जल्दी से थम्स अप करेंगे। बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया भाई, जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त। एस्टेट की क्लास मेरे वीर दीपक इसलिए नहीं चली क्योंकि लाइट नहीं थी मेरे शेर, लाइट नहीं थी, ठीक है, लाइट की समस्या के कारण आपकी क्लास नहीं चली है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जाम में इतनी डिटेल से पूछे, हाँ क्यों ना पूछेगा भैया, अरे क्यों ना पूछेगा, पूछ सकता है, क्योंकि एग्जामिनर का कुछ नहीं पता कहां से प्रश्न पूछ ले, तो हमको डिटेल भी और पूरा कंसेप्ट ही क्लियर करके चलना है ना, हमको कुछ छोड़ना ही नहीं है ना। कैसा ही एग्जाम दे दे, हमें हिंदी पार करनी है, किसी भी तरीके से करियो, करनी है तो करनी है। समझ रहे ना बात को? आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो इसमें ज्यादा समय नहीं लगेगा, इसमें ज्यादा समय नहीं लगेगा बिल्कुल भी। और कंपटीशन तुम्हें पता ही है बढ़ता जा रहा है, और जैसे कि कंपटीशन बढ़ता जा रहा है उसी प्रकार से हम लोगों की तैयारी भी बढ़ती जा रही है, ठीक है। चलो अब देखो मेरे वीर, अब देखो यहां पर आज आपका टॉपिक ये समाप्त हो जाएगा, आप चिंता ना करो, किसी भी तरीके से चिंता मत करो। और मैं पहले सबसे पहले आप लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूं। तीन सौ पैंसठ व्यक्ति लाइव हैं और तीन सौ तिरसठ लाइक हैं, तो आपको तहे दिल से मैं आपको धन्यवाद देता हूं दोस्तों, इतना प्यार देने के लिए बहुत बहुत ही धन्यवाद आपका। ठीक है मेरे शेरों, नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। अब देखो क्रिया विशेषण के भेद मैंने बताए थे, तो देखो मेरे शेरों यहां पर देखो क्रिया विशेषण के भेद कौन कौन से होते हैं। देखो मैंने बताया कि अर्थ के आधार पर कितने प्रकार के भेद होते हैं, चार होते हैं कि नहीं। सबसे पहले आता है कालवाचक विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण। और काल का अर्थ क्या होता है मेरे शेर? काल का अर्थ होता है क्रिया की विशेषता। समझ रहे ना बात को, ठीक है नहीं? काल का अर्थ होता है क्रिया की विशेषता, समझे क्या ना? अब देखो कैसे, जिस क्रिया विशेषण शब्द द्वारा क्रिया के होने के समय का बोध होता है, बात समझे क्या ना? जिस क्रिया विशेषण शब्द द्वारा क्रिया के होने के समय का बोध होता है, जो क्रिया हो रही है ना, वर्तमान में जो कार्य हो रहा है उसके होने के समय का जो बोध हमें हो रहा है, तो उसी को हम क्या कहेंगे?
उसी को हम क्या कहेंगे? कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। बात समझ रहे हैं क्या ना? किस तरीके से जी एग्जाम्पल देखेंगे जी हम तो, एग्जाम्पल से पहचानेंगे जी हम तो। हाँ जी क्यों ना देखेंगे एग्जाम्पल। पानी निरंतर बह रहा है, अरे निरंतर किसका कार्य कर रहा है? लगातार, लगातार कार्य चल रहा है, लगातार कार्य चल रहा है। बात समझे क्या ना? मैं अभी आ रहा हूं, अरे अभी किसका बोध करा रहा है? बिल्कुल समय का बोध करा रहा है, अभी आ रहा हूं, अभी आ रहा हूं, बिल्कुल है कि नहीं? मैं राम शीघ्र जाओ, अजय कल जयपुर जाएगा, मैंने भी उदाहरण बताया था, कल किसका बोध करा रहा है आपका? कल बोध करा रहा है आपका अर्थ के आधार पर। बात समझ गए होंगे एकदम जबरदस्त तरीके से। इसमें आते हैं निरंतर, अभी, शीघ्र, कल, परसों, यदा, तदा, हमेशा, तत्काल, घड़ी घड़ी और पूर्व, इस प्रकार के जो शब्द आते हैं मेरे वीर, किसमें आते हैं? कालवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत आते हैं। समझ गए ना बात को? इतनी इतनी बात क्लियर हो गई कि ना? ठीक है ना? ठीक है, आगे आ जाओ जी, स्थानवाचक पर आ जाओ। अब स्थानवाचक किसे कहते हैं जी? स्थानवाचक का मतलब होता है यानी कि जिन जिन शब्दों से क्रिया के होने के स्थान का पता चले। वहां पर किसका पता चल रहा था? वहां पर तो काल का अर्थात समय का पता चल रहा था, लेकिन यहां पर किसका पता चल रहा है? अरे यहां पर तो हमारे स्थान का पता चल रहा है, यहां पर तो हमारे स्थान का पता चल रहा है। और जहां पर स्थान का बोध होता है वहां पर क्या होता है? स्थानवाचक क्रिया विशेषण होता है। आपके सामने, आपके सामने, ठीक है, ठीक है दोस्तों। अब देखो यहां पर देखो ध्यान से देखो, स्थान का बोध, तुम्हारा घर कहां है, कहां किसका बोध करा रहा जी? स्थान का। कहां किसका बोध करा रहा जी? स्थान का। भीतर जाकर बैठो, भीतर किसका बोध करा रहा जी? स्थान का। तुम छुट्टी में घूमने किधर जाओगे? स्थान का। यहां से चले जाओ, स्थान का। समझ रहे ना मत को? कहां, यहां, वहां, इधर उधर, है ना? इधर उधर मत देखो, सामने देखो, इधर उधर मत देखो, यानी कि इधर उधर किसका बोध करा रहा है? अरे ये तो स्थान का बोध करा रहा है। बात समझ में आ गई क्या ना? बात क्लियर हो गई क्या ना? क्लियर हो गई क्या ना बात? नेक्स्ट अगला पॉइंट आता जी, परिमाण वाचक क्रिया विशेषण। परिमाण वाचक क्रिया विशेषण, परिमाण का मतलब होता नाप तोल, सीधी सी बात है, डेड सोल। नाप तोल का अर्थ होता है ऐसे शब्द जिसको, अरे परिमाण अर्थात नाप तोल, जिन शब्दों से क्रिया के नाप तोल अथवा परिमाण का बोध होता है, जिन शब्दों से क्रिया के नापतोल अथवा परिमाण का बोध होता है, यानी कि ऐसे शब्द जिससे हमारे नापतोल का बोध हो रहा हो या फिर परिमाण का बोध हो रहा हो, तो उसे क्या कहेंगे? उसे तो जी हम परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे आया ना परिभाषा, अब देखो जी मुझे कम टॉफी मिली, कहते हैं ना इतनी सी चीज दे दी, इतनी सी, इतनी सी दे दी। अबे इतनी सी क्या है यो? इतनी सी तो परिमाण का बोध करा रहा, सीधी सी बात है। और वह अधिक बोलता है, अधिक, तुम थोड़ा बोला करो, बूंद बूंद से घड़ा भरता है, धीरे धीरे मतलब घड़ा भर जाता है, थोड़ा कम न्यून अधिक, बूंद बूंद, स्वल्प, केवल, प्राय, सर्वथा, है ना, अत्यंत, बहुत, अत्यंत पर्याप्त। किसका बोध करा रहा जी? ये तो जी आपका किसका बोध करा रहा? ये तो जी परिमाण का बोध करा रहा, ये तो जी परिमाण का बोध करा रहा। बात समझ में आ गई क्या ना? बात समझ में आ गई क्या ना? क्लियर हो गई ना बात इतनी? नेक्स्ट आगे आ जाओ, अगला पॉइंट है जी आपका, अगला पॉइंट है जी रीतिवाचक। अब रीति का मतलब समझ रहे हैं, जो आपका विधिवाचक होता है ना, विधिवाचक वाक्य है ना, जिनसे किसी प्रकार के कार्य के होने की विधि का पता चलता है, उसे ही हम क्या कहते हैं? रीति। अर्थात कहने का मतलब है रीति कार्य करने की स्थिति, अर्थात रीति कार्य को हम किस प्रकार से कर रहे हैं, समझ रहे ना बात को, कि ये रीति ठीक ना भैया, यो तुम्हारी यो रीति ठीक ना है, ये रीति रिवाज बेकार है। बात समझ में आ रही क्या ना? बात क्लियर हो रही क्या ना इतनी? ठीक है, बात समझ में आ रही क्या ना? अब देखो किस तरीके से है मेरे वीरो, तो देखो जिन शब्दों से क्रिया के होने की रीति या विधि का बोध होता है, जिन शब्दों से क्रिया के होने की रीति का बोध होता है, विधि का बोध होता है, कार्य किस प्रकार से हो रहा है, क्रिया किस प्रकार से हो रही है, तो उसे रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। साइकिल धीरे धीरे चलती है, अरे धीरे धीरे किसका बोध करा रहा है? अरे कार्य के होने की रीति का ही तो बोध करा रहा है, कार्य के होने की रीति का ही तो बोध करा रहा है। बात समझ में आ गई क्या ना? संभव है कि वह आए, जल्दी जल्दी ढल रहा है, जल्दी जल्दी, दिन जल्दी जल्दी ढल रहा है, दिन लिखा जाता है, इसके आगे छूट गया वो। बात समझ रहे हैं क्या ना? दिन जल्दी जल्दी ढल रहा है, अचानक आ गए, अरे तुम अचानक आ गए, तुम अचानक आ गए, समझ रहे ना बात को, है ना? एक आता ये वाला आता है आपका, इस पर आता ध्यानपूर्वक, ध्यानपूर्वक क्लास को ध्यानपूर्वक पढ़ें, क्लास को ध्यानपूर्वक पढ़ें, है कि नहीं? पुस्तकें धड़ाधड़ बिक रही है, पुस्तकें धड़ाधड़ बिक रही है, कार्य के होने की रीति का बोध हो रहा है, कार्य के होने की रीति का बोध हो रहा है, है कि नहीं? कदापि नहीं हो सकता, कहते ना महाभारत में सुना होगा, यह कदापि उचित नहीं हो सकता, कदापि नहीं हो सकता, यह रीति नहीं हो सकती। बात समझ रहे हैं क्या ना? बात क्लियर हो रही क्या ना?
बात क्लियर हो रही क्या ना? एक बार थम्स अप करके बता देंगे सभी लोग, एक बार थम्स अप करके बता देंगे मेरे शेरों, एक बार थम्स अप करके सभी लोग बता देंगे कि हाँ सर हमारी बात यहां तक क्लियर हो गई है और नेक्स्ट क्लास आप लोगों की तैयार है। दोस्तों नेक्स्ट इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं नंबर चार पर, जिसको हम बोलते हैं विस्मयादि बोधक अव्यय। क्या बोलते हैं जिसको हम विस्मयादि बोधक अव्यय बोलते हैं। तो विस्मयादि बोधक अव्यय की पहचान क्या है मेरे शेरों? वो पहचान है आपकी ये, जिन अव्यय से हर्ष शोक घृणा आदि भावों का भावो भाव बोध हो, भावों का बोध हो तथा जिनका संबंध वाक्य के किसी पद से नहीं होता। जो विस्मयादि अव्यय होता है ना, उसका संबंध वाक्य के किसी भी पद से नहीं होता। जो विस्मयादि बोधक अव्यय होता है ना दोस्तों, वह उसका संबंध किसी भी पद से नहीं होता, आपका किसी भी पद से बिल्कुल भी संबंध नहीं होता। बात समझे क्या ना? अब देखो यहां आप यहां पर देखो, उदाहरण से देखो, अरे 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 से क्या बोध हो गया? आश्चर्य का बोध हो गया। अरे चले जाओ नहीं तो मार खाओगे, अरे चले जाओ नहीं तो मार खाओगे। नेक्स्ट क्या है? हाय बह चल बसा, रे हाय बह चल बसा। हाय मतलब किसका बोध करा रहा? ये वो वाला हाय ना है, कभी सोच रहे हो ना हाय हाय स्वीटी कैसी हो, वो ना आयो है ना, तो एग्जाम में स्वीटा बन जाएगा, ठीक है। वाह वाह रवि ने तो कमाल कर दिया, शोक खुशी का बोध हो गया। हे राम मोहन के साथ यह क्या हो गया? जी हां मैं मैं हूं खलनायक, है क्या ना, लिखा क्या ना, जी हां मैं हूं खलनायक, समझ रहे ना बात को। अब खलनायक ही बनना तुम्हें एग्जाम में, एग्जाम को पूरा करके, ऐसा ना कह रहा कि मैं बंदूक उंदूक लेकर जाइए और बाद में कहो कनपट्टी पे एग्जामिनर वाले की रखे ना भैया चल जरा हमारा पेपर सोल्व कर, हम हैं खलनायक, वो ना करना तुम्हें, ठीक है ना, केवल पढ़ना है जी। छी कितनी गंदगी है, छी कितनी गंदगी है। नेक्स्ट है अजी, अजी सुनते हो, कहते ना अजी सुनते हो, तो ये भी किसमें आता दोस्तों? ये आता है आपका, ये सब किसमें आता है आपका? विस्मयादि बोधक में आता है। बात समझ में आ गई क्या ना? बात क्लियर हो गई क्या ना? ठीक है ना, बात क्लियर हो गई क्या ना? चलो नेक्स्ट आगे आ जाओ। अगला पॉइंट कह रहा है, यहां पर मैंने बताए हैं, यहां पर दोस्तों आपके विवस्ता बोधक आते हैं, ये आते हैं आपके, ये मैंने इसमें लिखे हैं, ठीक है। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो दोस्तों, ठीक है ना। देखो यह है शोक बोधक, तिरस्कार बोधक, स्वीकृति बोधक, व्यवस्था बोधक जिसको हम बोलते हैं आश्चर्य, संबोधन बोधक, हर्ष बोधक, अनुमोदन, आशीर्वाद जिसको बोलेंगे, विदास बोधक और एक आता है व्यवस्था बोधक। ये क्या कहलाते हैं आपके? ये सारे के सारे विस्मयादि बोधक कहलाते हैं। और लास्ट आता है आपका निपात मेरे शेरों। अब निपात को पढ़ेंगे, चैप्टर फिनिश। निपात को पढ़ेंगे, चैप्टर फिनिश। ठीक है दोस्तों, तो निपात क्या कह रहा आपका, निपात की क्या परिभाषा होती? निपात की परिभाषा तो जी बहुत आसान है, हमने तो बहुत आसान परिभाषा पढ़ी। क्या पढ़ी हमने? ये पढ़ी जी निपात मूलतः निपात का प्रयोग अव्ययों के लिए होता है। ध्यान से देखना इधर, मूलतः निपात का जो प्रयोग होता है वह अव्ययों के अव्ययों के लिए होता है। इनका प्रयोग लिंग वचन, इनका कोई लिंग वचन नहीं होता, सॉरी इनका कोई भी लिंग वचन नहीं होता, निपातों का कोई भी लिंग वचन नहीं होता। निपात का प्रयोग निश्चित शब्द या पूरे वाक्य को श्रव्य भावार्थ प्रदान करने के लिए किया जाता है। पूरे वाक्य को श्रव्य भावार्थ, श्रव्य अर्थात सुनने वाले के लिए, श्रव्य भावार्थ का बोध कराने के लिए किया जाता है। और नेक्स्ट आता है निपात का कार्य शब्द समूह को बल प्रदान करना भी होता। मेरे शेरों, निपात का जो कार्य होता ना, जो शब्द समूह होता ना, उसको बल प्रदान करना भी होता। बल, बल ही तो प्रदान करेगा ये निपात, उसी को तो निपात कहते हैं। आप देख रहे होंगे ना हाईलाइट में, हाईलाइट में ही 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 देख रहे कि ना देख रहे, यही तो है निपात। अरे कैसे, मोहन ने ही श्याम को मारा है, मोहन ने ही श्याम को मारा है, निपात क्या गया, ही आ गया। आपको चलना ही पड़ेगा। वो कह रहा कि मैं तो ना जा रहा, अरे आपको चलना ही पड़ेगा, है क्या ना। दोस्त एक दोस्त एक दूसरे दोस्त को ना कहता यार हुआ चलना चलेगा क्या, वो कहेगा ना तेरे तुझे चलना ही पड़ेगा, देख लिया फिर बात बिगड़ जाएगी, दोस्ती खराब हो जाएगी, है क्या ना। तो वो निपात में ही कहता, वो निपात में ही कहता है ना। रवि भी आपके ही साथ जाएगा, राम ही मेरे प्रिय भगवान हैं। ये क्या है जी, ये तो जी आपके निपात के अंतर्गत आ जाएगा दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, क्लास कैसी लगी है अब भी ये समझ में, मैं आशा करता हूं एकदम जबरदस्त तरीके से पूरे के पूरे अब भी आपको आ गए होंगे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। नमस्कार दोस्तों, जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जो चैनल पर पहली बार है वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, और दोस्तों क्लास को शेयर और लाइक कर दे दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, ठीक है।